हरिओम, आप लोगों का MAYA GRAPHICS में फिर से स्वागत करते हुए आज क्या है, Aadhar card को आप कैसे Download कर सकते हैं और जो डाउनलोडेड Aadhar card है उसको आप Smart Card कैसे बना सकते हैं उसके बारे में बताने जा रहा हूँ। तो उसके लिए अभी मैं क्या करता हूँ, पहले इधर क्रोम में आता हूँ, इसको आप डबल क्लिक करो। तो अभी देखो ये क्या है, क्रोम ओपन हो गया अभी। तो अभी क्या है, इसमें एड्रेस देना है। तो उसके लिए अभी मैं क्या करता हूँ, इधर टाइप कर लेता हूँ U I D A I dot G O V dot in करके देना आपको। अभी एंटर देता हूँ। अभी देखो ये क्या है, ऐसे पेज ओपन हो गया। तो अभी इसको क्या है, ऐसे स्क्रॉल कर लेता हूँ। इधर देखो आप गेट आधार करके है, इसके अंदर देखो अभी download aadhar करके है, इसको क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद इसको क्या है, ऐसे ओके बोलना है। सो अभी देखो इधर क्या है, फिर से ऐसे स्क्रॉल कर लो। अभी इधर देखो download aadhar करके है, इधर क्लिक करता हूँ मैं। क्लिक करने के बाद अभी देखो आपको सिलेक्ट, आपको टाइप करना है सिलेक्ट 12 डिजिट आधार नंबर करके है। सो अभी इधर क्या है, एंटर करता हूँ मैं, एंटर आधार नंबर करके है। इधर आपका जो भी आधार नंबर है उसको एंटर करना है आपको। अभी आपका आधार नंबर टाइप करने के बाद आपको क्या है, एंटर सिक्योरिटी कोड करके है, इस सिक्योरिटी कोड को आप इधर टाइप करना है आपको। तो अभी मैं क्या करता हूँ, इधर टाइप कर लेता हूँ। सो सिक्योरिटी कोड को टाइप करने के बाद आपको क्या बोलना है, सेंड ओटीपी बोलना है। जो आपका जो का Aadhar card में जो आपका मोबाइल नंबर है उस मोबाइल को क्या है, एक ओटीपी आएगा आपको। सो उस ओटीपी को आपको क्या करना है, एंटर करना है। तो अभी मैं क्या करता हूँ, ओटीपी एंटर करता हूँ मैं। ओटीपी को टाइप करने के बाद अभी देखो वेरीफाई एंड Download करके है, इसको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद देखो अभी ये क्या है, अभी देखो ये congratulations your Aadhaar card has been successfully downloaded, यानी ये क्या है, Aadhar card अभी Download हो गया है। अभी देखो उसके लिए एक पासवर्ड भी रहता है। अभी देखो इधर एग्जाम्पल दिया हुआ है, अगर समझो अनीश वाई कुमार करके नाम है तो पासवर्ड कैसा रहेगा, अनीश का जो पहले 4 लेटर्स है वो लेटर्स आ जाएंगे इधर, प्लस उसका जो ईयर ऑफ बर्थ है वो आ जाएगा। इस तरह क्या है, एक पासवर्ड क्रिएट कर लेता है ये। तो अभी मैं क्या करता हूँ, इधर इसको मिनिमाइज़ कर लेता हूँ। मिनिमाइज़ करके अभी जो Download किया है उसको अभी मैं क्या करता हूँ, Photoshop में लेके जाता हूँ। अभी देखो इसको क्या है, मिनिमाइज़ कर लेता हूँ। अभी देखो इधर Photoshop में आ गए हम। तो अभी जो, जो पीडीएफ जो फॉर्मेट वो Download हुआ है उसको भी मुझे ओपन करना है। तो एम्प्टी स्पेस पे माउस डबल क्लिक करो तो ओपन आता है। तो अभी देखो ये क्या है, डाउनलोडेड फोल्डर में क्या है, इधर आया हुआ है, इसको डबल क्लिक करता हूँ। अभी देखो इधर पासवर्ड पूछ रहा है, इसको आपको क्या करना है, आपका नाम का जो पहले 4 लेटर्स है उसको टाइप करना है।
कैप्स लॉक रख के टाइप कर रहा हूँ मैं। तो अभी मैं इसको क्या है ईयर ऑफ बर्थ देता हूँ। इतना देने के बाद अभी आप इसको क्या है ओके बोल देना आप। तो देखो अभी आपका जो पीडीएफ फाइल है वो ओपन हो गया। अभी ये ओपन करने के बाद अभी देखो इसको इधर क्या है, अभी ये, ये साइज़ बता रहा है आपको, और जो रेजोल्यूशन है 300 है। अभी इसको क्या है ओके बोल देता हूँ।
अभी देखो ये क्या है, एक पीडीएफ फाइल ओपन हो गया। तो अभी मैं क्या करता हूँ, इधर विंडोज़ में आता हूँ। विंडोज़ में आने के बाद आपको क्या करना है, इधर एक्शंस में आना है। अभी देखो एक्शन के लिए शॉर्टकट क्या है, आल्ट एफ नाइन प्रेस करने से भी एक्शन ओपन होता है, लेकिन आपका पुराना वर्जन है तो आप क्या है सिर्फ एफ नाइन प्रेस करने से भी एक्शन ओपन हो जाता है। तो अभी क्या है इसको क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद अभी देखो जो एग्जिस्टिंग एक्शन है अभी के लिए इसको क्या है रिमूव कर देता हूँ। रिमूव करने के बाद अभी आपको क्या करना है, इधर ऑप्शन में आना है, इधर क्लिक करता हूँ। क्लिक करके आपको क्या है न्यू एक्शन में आना है, इधर न्यू एक्शन करके है, इधर क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद आपको क्या है इधर एक नाम देना है। तो अभी मैं क्या करता हूँ, इधर आधार, Aadhar Smart Card करके नाम देता हूँ। Aadhar Smart Card करके नाम देने के बाद अभी इधर क्या है फंक्शन की है। सो फंक्शन की मैं क्या है अभी एफ टू रखता हूँ। एफ टू लेने के बाद अभी मैं क्या करता हूँ, इधर रिकॉर्ड बोलता हूँ। अभी जो भी आप काम करेंगे वो क्या होता है, इधर रिकॉर्ड होता है। अभी देखो इधर रेड लाइट लगा हुआ है, इधर ये रिकॉर्डिंग स्टार्ट हुआ है। अभी देखो इसको क्या है इसे जूम कर लेता हूँ। कंट्रोल प्लस बोलने से क्या है जूम हो रहा है। आप स्पेस बार को होल्ड करके ऐसे स्लाइड कर सकते हैं आप। स्लाइड करने के बाद अभी क्या है इधर, इधर देखो आपको कटिंग मार्क ऐसे दिख रहा है। अभी इधर क्या है ऐसे गाइडलाइन लेता हूँ मैं, इस मार्क तक गाइडलाइन लिया मैंने। उसी तरह क्या है इधर भी एक गाइडलाइन लेता हूँ, इस तरफ लिया मैंने, इधर इस लाइन पे लिया। उसी तरह क्या है और एक गाइडलाइन इधर भी लेता हूँ। सो इतना लेने के बाद अभी इसको क्या है जूम आउट कर लेता हूँ। जूम आउट करने के बाद आपको क्या करना है, इधर रेक्टेंगल मार्क्यू टूल लेना है। अभी ये सिलेक्टेड है, इसको इस पोर्शन को लेता हूँ। अभी इधर आपको क्या करना है, इधर बाहर से ही ऐसे क्लिक करके ऐसे ड्रैग कर लो आप, तो कॉर्नर से लेता है। तो इधर से इस गाइडलाइन तक ऐसे लेता हूँ। जैसे ही गाइडलाइन पे आता हूँ तो ये क्या हो रहा है, स्नैप हो रहा है। वो स्नैप क्यों हो रहा है, व्यू के अंदर हमने क्या रखा है, इधर स्नैप को इधर एक्टिव रखा है, इसलिए क्या है स्नैप हो रहा है। इसको कभी भी एक्टिव रखना है आपको। तो अभी मैं इसको क्या करता हूँ, कॉपी कर लेता हूँ। कॉपी करता हूँ। कॉपी करने के बाद एक नया फाइल लेना है आपको। फाइल में आके एक न्यू फाइल लेता हूँ। न्यू फाइल क्या है, इधर देखो पिक्सल में दिखा रहा है आपको यूनिट, तो इसको मिलीमीटर कर लेता हूँ। मिलीमीटर करने के बाद आपको क्या है विड्थ देना है। सो विड्थ क्या है एक 86 देता हूँ और इसका जो हाइट है इसको क्या है 54 कर लेता हूँ। करके रेजोल्यूशन आपको क्या रखना है 300 रखना है। अभी देखो इधर कलर मोड क्या है आरजीबी है। अगर आप चाहे तो इसमें सी एम वाई के भी रख सकते, आपको कौन सा चाहिए वो मोड आप इधर दे सकते हैं। तो अभी इसको क्या है ओके बोलता हूँ। ओके बोलने के बाद अभी इधर क्या है कंट्रोल we बोलता हूँ तो देखो भी ये पेस्ट हो गया। पेस्ट करने के बाद आपको क्या करना है, अभी देखो इसको मूव टूल लेता हूँ, लेके थोड़ा ऐसे मूवमेंट किया मैंने। अभी इसको कंट्रोल टी बोलता हूँ। कंट्रोल टी बोलने से देखो सेलेक्ट हुआ है। अभी इस अभी इसको क्या है शिफ्ट और आल्ट को होल्ड करते हुए इस कॉर्नर से ऐसे थोड़ा छोटा कर लेता हूँ। देखो भी ऐसा छोटा हो गया। अभी इस लेफ्ट टॉप कॉर्नर पे लेके जाता हूँ तो देखो अभी फिर से ऐसे स्नैप हो रहा है। अभी इसको क्या है शिफ्ट को होल्ड करते हुए इस कॉर्नर तक ऐसे लेता हूँ, थोड़ा बड़ा कर लेता हूँ ऐसे। अभी देखो ऐसा है तो इसको स्ट्रेच भी कर लेता हूँ ऐसे। अभी इसको आप क्या करो एंटर दे दो। एंटर देने से क्या है डीसेलेक्ट होता है। अभी इसमें देखो आप एफ सेवन प्रेस करो तो लेयर प्रॉपर्टीज आता है। अभी इसको क्या है बैकग्राउंड के साथ मुझे मर्ज करना है। कंट्रोल ई आप बोल सकते हैं। अभी देखो बैकग्राउंड के साथ क्या है मर्ज हो गया। मर्ज करने के बाद अभी इसको कंट्रोल ए बोलता हूँ। कंट्रोल ए बोलने से क्या है सिलेक्ट ऑल हो गया। अभी इसको एक स्ट्रोक देता हूँ मैं, तो उसके लिए क्या है एडिट पे आता हूँ। एडिट में आके आपको क्या करना है स्ट्रोक करके है इधर क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद अभी देखो इसमें विड्थ क्या है अराउंड आप थ्री टू फोर पिक्सल ऐसे दे सकते हैं। अभी के लिए क्या है थ्री पिक्सल दिया है मैंने। अभी इसका जो कलर है इसको ब्लैक कर लेता हूँ। सो ब्लैक कलर दिया मैंने। अभी इधर क्या है सिलेक्शन क्या है इनसाइड लिया है मैंने, यानी सिलेक्शन के अंदर आ जाता है। टोटल जो आउटलाइन जो आने वाला है वो क्या है इनसाइड आता है। सो मोड को नॉर्मल रखा है, ओपेसिटी फुल रख के इसको क्या है ओके बोलता हूँ तो एक स्ट्रोक आ जाता है। अभी इसको क्या है कॉपी कर लेता हूँ। कॉपी करके एक नया फाइल लेता हूँ। फाइल में आके एक न्यू लेता हूँ। न्यू फाइल लिया मैंने। सो अभी इसको क्या है ये पिक्सल में है तो इसको आप क्या करो इंचेस में कर लो। अभी इसका विड्थ क्या है एट है और जो हाइट है इसको ट्वेल्व कर लेता हूँ। एट बाई ट्वेल्व आ गया अभी। अभी इसको आप क्या करो ओके बोल दो। तो देखो अभी एट बाई ट्वेल्व का एक फाइल आ गया। अभी इधर क्या है पेस्ट करता हूँ। कंट्रोल we बोलने से देखो अभी ऐसा पेस्ट हो गया। इसको क्या है इस तरफ लेके आता हूँ। अभी क्या है फिर से जो पहले का फाइल है इसमें आता हूँ। अभी देखो ये तो हो गया। अभी अभी जो पीडीएफ फाइल जो हमने ओपन किया था इसमें आता हूँ। सो अभी इसमें क्या करना है आपको, फिर से रेक्टेंगल टूल लेता हूँ। रेक्टेंगल टूल लेके आपको क्या करना है, अभी इधर से ऐसे ड्रैग करता हूँ। इस कॉर्नर से ऐसे लिया मैंने। इस गाइडलाइन तक जैसे स्नैप होता है तभी आपको क्लिक छोड़ना है। फिर से आप क्या करो कॉपी करो इसको। कॉपी करके इसमें क्या है एक न्यू फाइल लेता हूँ अभी। सो न्यू फाइल क्या है, फिर से कार्ड का साइज़ लेना है आपको। न्यू फाइल क्या है मिलीमीटर्स करना है। मिलीमीटर्स करके इसको क्या है 86 बाय फिफ्टी फोर लेता हूँ। लेके आपको क्या करना है ओके बोलना है। सो अभी इसमें फिर से पेस्ट किया मैंने, सो पेस्ट हो गया। अभी इसको आप क्या करो कंट्रोल टी बोलो, शिफ्ट और आल्ट को होल्ड करते हुए कॉर्नर से ऐसे छोटा कर लेता हूँ।
इसको आप क्या है ऐसे साइड में ले लो। लेने के बाद अभी इसको क्या है शिफ्ट को होल्ड करते हुए इस कॉर्नर से ऐसे ड्रैग कर लेता हूँ। तो देखो अभी ऐसा एज तक आ गया। आने के बाद अभी इसको क्या है थोड़ा ऐसे स्ट्रेच कर लेता हूँ, इसको एंटर देता हूँ। तो देखो अभी डीसेलेक्ट हो गया। डीसेलेक्ट करने के बाद अभी इसको क्या है बैकग्राउंड के साथ मर्ज कर लेता हूँ। कंट्रोल ई बोल दो आप तो मर्ज हो रहा है। अभी देखो इसको मर्ज करने के बाद इसको स्ट्रोक देना है मुझे, तो उसके लिए अभी मैं क्या करता हूँ कंट्रोल ए बोलता हूँ तो सिलेक्ट ऑल हो गया। सिलेक्ट ऑल करने के बाद एडिट में जाके आपको क्या करना है, फिर से स्ट्रोक देना है। अभी देखो थ्री पिक्सल है और इधर ब्लैक भी है, इनसाइड है, और इसको नॉर्मल रख के ओपेसिटी हंड्रेड है तो ओके बोल देता हूँ। तो एक स्ट्रोक आता है। अभी मैं इसको कॉपी करता हूँ। कॉपी करके जहाँ पे हमने एट बाई ट्वेल्व लेके पेस्ट किया था इधर आके पेस्ट कर लेता हूँ। तो देखो अभी ऐसा आ गया। अभी इसको क्या है, अभी इसको देखो इस तरफ मूवमेंट कर लेता हूँ। ये आपको समझ में आ गया। अभी इसको क्या है, जो पहले जो हमने फाइल बनाया हुआ था इस फाइल को क्या है क्लोज कर देता हूँ। नो बोल दिया मैंने। अभी इस फाइल को भी क्या है क्लोज कर लेता हूँ, और जो पहले जो ओपन किया था पीडीएफ फाइल इसको भी क्लोज कर लेता हूँ। क्लोज करने के बाद अभी मैं क्या करता हूँ, इस एक्शन को स्टॉप करता हूँ। इधर आपको क्लिक करना है। ये क्या है, रिकॉर्डिंग को स्टॉप करता है। स्टॉप हो गया। अभी स्टॉप करने के बाद अभी मैं क्या करता हूँ, इसको क्लोज कर दो आप। अभी ये सब क्लोज करने के बाद देखो अभी इस फाइल को भी क्या है इसे क्लोज कर देता हूँ। सो क्लोज किया मैंने। अभी क्या है, नेक्स्ट टाइम जब भी आप दूसरा कौन सा भी आई कार्ड आप बना रहे हो तो पहले इसे ओपन कर लेंगे आप। ओपन करने के बाद आपको क्या करना है, सिर्फ एफ टू बटन प्रेस करना है। जो बाकी जो भी वर्क है वो ऑटोमेटिक हो जाता है। अभी देखो ये क्या है, इस तरह आ गया। इस तरह क्या है, आसानी से आप एक्शन का यूज़ करके स्मार्ट कार्ड्स आप बना सकते हैं। अगर ये करते वक्त आपको कुछ डाउट्स वगैरह है तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। हमारे साथ जुड़े रहने के लिए और इस चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आप लोगों का धन्यवाद।